आउज बिल्लाहिमिन शेत्वानि रोचीम बिस्मिल्लाहिर रौख्वानि रहीम असलाम लेकुम दोफ्तो मैं हूँ मुफिन रजा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडेंट स्पोर्ट सर्विसिव यूट्यूब चैनल दोफ्तो आज की जो मेरी वीडियो है वो MGT 101 Financial Accounting का जो हमारा Quiz No.2 आया हुआ है उस हवाले से है Quiz शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जिन बचों को Financial Accounting समझ नहीं आ रही है या जो बचे बार-बार Financial Accounting में फेल हो रहे हैं या वो बचे जो फफ टाइम Financial Accounting पढ़ रहे हैं और उन्हें समझ नहीं आ रही कि ये इस सब्जेक्ट का करना क्या है तो उन्हें लोगों के लिए एक अच्छी बात ये है कि मैंने एक नया YouTube चैनल फ्टार्ट किया है जिसका नाम 24R7 Teachers Online रखा है उसके उपर मैंने Financial Accounting के अपने लेक्चर्व रेकॉर्ड करके रखे हैं ताके आप लोगों को Financial Accounting बता सकूं Financial Accounting फिका फिकूं आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप लोग 24R7 Teachers Online पे जाईए और वहां पे जो Financial Accounting के लेक्चर्व अवेलेबल हैं उन से ना फिरफ खुद फाइदा उठाएं बलके आप अपने दोस्तों से भी शेयर करें जिन लोगों का Financial Accounting subject है और उन लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि वो Financial Accounting का subject कैसे पास करें दोस्तों उस चैनल का जो URL है वो मैंने इस वीडियो की description में भी आड़ कर दिया है और इस वीडियो के इखताम पर भी आपको मिलेगा जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर लें और साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें जब भी कोई मेरी नई वीडियो आए या 24 आर 7 टीचर ऑंलाइन पर मेरा कोई नया लेक्चर आए तो वो आप लोग सीख सकें सुन सकें और आगे दूसरों को शेयर कर सकें दोस्तों बढ़ते है आम अपने कुईव की तरह और देखते हैं कुईव है क्या दोस्तों इस हवाले पे जो है मैंने दो कुईव किये हैं वह तो मैंने बहुत सारे फाल की एह बच्चों के जो मेरे फटूड़न्ट हैं लेकिन यहां पर मैं फिर आप लोगों पे दो कुईव शेयर कर रहा हूँ अब quiz number one का question number one है वो आप लोगों को screen पे सामने नजर आ रहा है दोस्तों इसमें दिया गया है in a manufacturing concern the amount of opening stock is Rs. 15,000 it purchases during the year 2,50,000 frightened world जो है वो हमारे पाफ 5,000 है और closing stock जो है वो हमारे पाफ 25,000 है और what will be the amount of cost of good sold? हमने amount calculate करनी है cost of goods sold की इसके लिए हम क्या करेंगे? हम लोग open करेंगे calculator और calculator open करने के बाद यहाँ पे देखें हमें दिया हुए सबसे पहले opening stock opening stock हमने add किया वो हमारे पाफ 15,000 का opening stock के अंदर हम add करते हैं परचेविव वो हमारे पाफ 2,50,000 की हैं वो हमने add की उसके बाद हम freight inward जो है वो इसके अंदर add करते हैं 5,000 और उसके बाद हम इस में से minus करते हैं अपना clothing stock वो है 25,000 तो हमारे पाफ जो बाकी बज़ता है वो है cost of good sold पंकलब 2,45,000 अब हमारे पाफ जो option अवेलेबल हैं 2,50,000 2,15,000 2,40,000 और 2,45,000 तो last वाली जो हमारी option है 2,45,000 वो हमारी इसकी बिल्कुल ठीक option है तो यह हमारा quiz number question number one हो गया question number two जो है which of the following organization convert the raw material into the finished goods इसमें हमारे पाफ trading concern है, manufacturing concern है merchandising concern है और service concern है जिन दोस्तों ने मेरे lecture सुने है उन लोगों को अंदावा हो गया होगा कि इसका ठीक जवाब कौनस है बिल्कुल exactly आप बिल्कुल ठीक बता रहे हैं कि यहां पे जो हमारे पाफ दूसरा option है manufacturing concern का these are those organization who's convert the raw material into the finished goods जो raw material को finished goods के अंदर convert करते हैं वो हमारे पाफ manufacturing concern है तो हमारा जो answer number two है मतलब option two है वो हमारा इसका खीक जवाब है next question है which of the following effort are shown at written down value in the balance sheet balance sheet के अंदर written down value के उपर कौन से efforts लिखे जाते हैं current effort है liquidity effort है floating effort है और fixed effort है हम जो balance sheet के अंदर efforts लिखते हैं जो written down value पर लिखे जाते हैं depreciation charge जिनकी होती है और वो charge minus करेके लिखे जाते हैं वो हमारे पाफ fixed effort लिखे जाते हैं और last वाला जो option है वो हमारा इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है next है जी which of the following method of inventory valuation have lower cost of goods sold value and the profitability of the organization become higher इसमें हमारे पाफ वेटी डेवरीज मेंथेड है इसमें 5-4 मेंथेड है first in first out का life method last in first out का और none of the given option है तो दोस्तों हमारे पाफ फाइफो मेंथेड एक ऐसा मेंथेड है जिसके वरिये जो है cost of goods sold की जो value है फो lower cost की जाती है if एक हमारी company की जो net income है वो व्यादा फेड़ा हो जाती है क्योंकि हमारे पाफ जो जो चीवें पहले आती है वो हम पहले वो कर दे दे लिए उनकी जो cost होती है वो काम होती है जो लीए हमारी जो profitability ही है वो व्यादा होती है तो second वाला जो है हमारा इसका बिल्कुल ठीक जबाब है Next है जी हमारे पाफ the cost of incomplete effort at the end of the year in the balance sheet is transferred to यहां पे हमारे पाफ capital account है, capital working process account है हमारे पाफ relevant effort account है और honor equity है तो हमारे पाफ जो at the end of the year incomplete effort बच जाते हैं वो हम transfer करते हैं work in process account के अंदर और यहां पे work in process account जो है वो एक ही option के साथ है जो second option है capital working process तो capital working process जो है हमारा इसका ठीक जवाब आ जाएगा मतलब जो दूफरी option है वो इसका ठीक जवाब है नेक्स्ट है जी the total cost of asset minus accumulated depreciation is equal to इसमें हमारे पाफ current market value है historical cost है book value है और replacement cost है तो जब हम asset में इसमें माइनस करते हैं accumulated depreciation तो हमारे पाफ जो है वो result book value बच जाता है तो इसमें जो third option है वो इसका ठीक जवाब है नेक्स्ट है जी if cost of sale 60,000 income from sale 95,000 and direct expensive 10,000 calculate the net profit इसमें 15,000 है 35,000 है 55,000 है और 60,000 है दोस्तों हमारे पाफ जो sale है वो 95,000 है उसमें से हम 60,000 माइनस करेंगे तो हमारे पाफ जो जवाब है वो 35,000 आएगा तो second वाली जो option है वो हमारी इसकी ठीक option है अगर हम आगे direct expensive को भी इसके साथ add करें तो बाकी हमारे पाफ 25,000 बचता है और 25,000 हमारे पाफ options के अंदर मजूद नहीं है इसलिए हमने फिर इसका second ही option बिल्कुल ठीक जवाब है 35,000 नेक्स्ट है जी वाट विल बी इंट्री ओफ डिस्पोजल ऑफ एन एफट एट कोस्ट प्राइफ डेबिट तो फिक्सड इसपोजल और क्रेडिट तो फिक्सड इसपोजल और क्रेडिट तो फिक्सड इसपोज थार्ड है डेबिट टू कैश अकाउंट बैंक अकाउंट या क्रेडिट फिक्सड इसपोजल और नन ऑफ इसपोजल तो जब हमारा एफट जो है वह हम सेल आउट करते हैं कीमत के उपर तो उससे जो है या तो हमारा कैश का अकाउंट डेबिट होगा क्यूंकि पैसे आ रह जो अप्शन है वो बिलकुल इसका ठीक जवाब है नेक्स्ट कॉश्चन है जी इस क्रेंट एफट एक लाग क्रेंट लाइबिलिटी पचास अबार एंड फिक्सड एफट दो लाग वट इल वर्किंग कैपितल सफ्ट अप्शन पचास अबार सेकिंड ओफशन एक लाग थ इक्वल टू वर्किंग कैपितल तो क्रेंट एफट एक लाक है क्रेंट लाइबिलिटी वह पचास अबहुत है तो इसलिए हमारा जो नेट वर्किंग कैपिटल आएगा वह पचास अबार आएगा और फ़फट अप्रिशन जो है वह बिलकुल इसका ठीक जवाब है इसके आखरी कोई number one का जो question है वो है which of the following particular is include in the payment voucher इसमे name of organization है इसमें हमारे पाफ cash payment है और date है और all of the given option है दोफ्तों जब हम बात करते हैं payment voucher की चाहे वो cash payment voucher हो या हम receipt voucher की बात करें चाहे वो cash receipt हो तो उसके अंदर name of organization भी आता है अगर हम payment की बात कर रहे हैं तो cash payment आती है अगर हम receipt की बात कर रहे हैं तो cash receipt आती है और उसके साथ date भी आती है it means के इसके अंदर फारी चीज़ें आएंगी और इसका जो last वाली option है all of the given option वो इस question का बिल्कुल ठीक जवाब है दोस्तो इस तरीके से हमारा जो quiz number one है वो complete हो जाता है मैंने आप लोगों से share किया था कि मैंने यहां पर वैफे तो बहुत फारे quiz कियें लेकिन मैं फिरस आपको for the timing दो quiz share कर रहा हूं ताक कि आपके maximum probability जो है question आने की वो बढ़ जाए इसलिए अब हम देखते हैं कि हमारा जो quiz number two था financial accounting का वो क्या है इसमें first question है what will be the sale price of machine at the time of disposal if cost of machine 4,00,00, loss on disposal RF 15,000 and book value at the time of disposal RF 20,000 दोस्तो मैंने जो इसका option लगाया है वो third वाला 35,000 लगाया है इस question कि मुझे समझी नहीं आई थी आप एक बार इसको दुबारा verify कर ले तो third वाला मैंने इसका ठीक जवाब लगाया है next question है जी the estimate value of an asset after the expiry of its useful life is called कि जब हमारा asset जो है वो expire हो जाता है वो खतम हो जाता है तो उसकी जो value बचती है उस value को हम क्या कहते हैं written down value, residual value, premium value या face value तो जब हमारा asset जो है वो expire हो जाता है तो at the time of expiry the value of an asset is called residual value इसको हम residual value कहते हैं third question है जी a sum of Rs.8000 paid as wages to repair the office furniture should be debited to repair account, furniture account, cash account और office expense account जब हम office की किसी चीज़ को repair करवाएंगे तो this expense will consider as an office expense उसको हम office expense के account में debit करेंगे और last वाला जो है वो हमारा office expense account का option है तो इसलिए हमारा जो fourth वाला है वो इस question का बिलकुल ठीक जवाब है next question है जी a voucher which is used to record payment of cash or check is known as cash payment voucher, bank payment voucher, general voucher और हमारे पाफ है payment voucher जब हमने payment को record करना हो चाहे वो cash की payment हो, चाहे वो check की payment हो तो उसके लिए हम लोग payment voucher use करते है तो last वाला जो है वो हमारा payment voucher है तो इसलिए fourth option जो है payment voucher वो हमारे if question का बिलकुल ठीक जवाब है next question है the purchase account and fail account should include both cash and credit fail and cash and credit purchase of merchandise only cash purchase and cash fail of merchandise only credit purchase and credit fail of merchandise not only merchandise transaction but also purchase and fail of other effort used in the business तो इसके अंदर हमारे जो first वाली option है both cash and credit fail and cash and credit purchase of merchandise वो इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है question number six देखते हैं जी the amount of depreciation charged under fitrate line method decrease every year remain constant every year increase every year first increase then decrease अब जब हम fitrate line method use कर रहे होते हैं तो उस वकत हम जो depreciation है वो सारी की सारी first में ही calculate कर लेते हैं और फिर हर साल उसी हिवाब से हम depreciation उसमें add करते चले जाते हैं इक means के when we are using the fitrate line method it to remain constant every year उसका जो result है उसकी जो value है depreciation की वो remain constant रहती है हर year के अंदर तो इसमें जो हमारी second वाली option है वो इस question का बिलकुल ठीक जवाब है next question है जी which of the following account normally does not exit in the balance sheet of manufacturing concern manufacturing concern के अंदर कौन सा मतलब इसके अंदर जो है balance sheet के अंदर item exist नहीं करता वो है work in process inventory, raw material inventory, merchandise inventory और finished goods inventory जब हम manufacturing concern की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है के we are converting the raw material into the finished goods it means के we are following the three types of inventory raw material, work in process and finished goods इसमें जो third वाली option है वो inventory के अंदर जो है merchandise inventory वो trading concern के लिए suitable है तो इसमें जो third वाली option है वो manufacturing concern के अंदर exist नहीं करती तो third वाली जो option है वो इसका ठीक जवाब है एट नमबर पे है total depreciation of an asset cannot exceed its scrap value, residual value, market value and depreciable value के जब हम depreciation charge कर रहे हैं तो हमारी जो depreciation है वो नहीं बढ़ने चाहिए मतलब हमारी market value से भी बढ़ सकती है, residual value से भी बढ़ सकती है, scrap value से भी बढ़ सकती है लेकिन वो depreciable जो amount है उससे नहीं बढ़ने चाहिए तो last वाली जो option है वो हमारी इसकी बिलकुल ठीक जवाब है next second last question है, in the cost of goods in the cost of goods sold statement, the sum of labor cost and the factory overhead is known as conversion cost, prime cost, total factory cost or cost of goods manufacture, cost of goods manufacture तो है नहीं क्योंकि उसके अंदर हम फिर work in process का जो है बाकी जागे यह उपर वाली तीन cost, अब हमारे पाफ एक product की cost के अंदर तीन चीज़ें शामिल होती है, raw material, labor और F.O.H. जब हम उपर वाली दोनों चीज़ों को add करते हैं, मतलब material को और labor को add करते हैं, तो उसके नतीज़े में हमारी prime cost बनती है, तो इसका मतलब यह है कि यह वाली भी हमारी नहीं है, second वाला option भी नहीं है, उसके बाद जब हम prime cost के अंदर F.O.H. जमा करते हैं, तो वो total factory cost बनता है, तो इसका मतलब यह है कि total factory cost भी नहीं है, क्योंकि हम उपर labor और factory overhead को जमा कर रहे हैं, जब हम नीचे वाली दो values को मतलब labor और factory F.O.H. को जमा क नेक्स्ट और last question है, जी, what will be the amount of opening stock, opening stock की value क्या होगी, if manufacturing concerns show the cost of goods sold 2,45,000, 45,000, freight inward 5,000, and closing stock 25,000. जब हमारे पाफ कोई ऐसी situation आ जाए, जिसमें हमें सारी values दी गई हो, और first वाली value पुछी होई हो, तो उस वकद हम reverse calculation करते हैं, reverse calculation कैसे करेंगे, यहां पर हमने calculator open किया, calculator open करने के बाद यहां पर देखें, हमें value दी गई है, सबसे पहले जो है, वो cost up goods sold दी गई है, हम यहां करते चले जाएंगे, और जो minus होगी, वो हम add करेंगे, closing stock अब देखें, इसमें सबसे पहले है, last में जो लिखा हुआ है, वो हम minus करते हैं, तो इसके अंदर हम add करेंगे 25,000, फिर frightened word add करते हैं, तो हम उसको minus करेंगे, minus 5000, अब 250,000 जो है, वो भी add करते हैं, purchase का, लेकिन हम बच जाता है, और इसमें जो option है, वो 15,000, 10,000, 25,000 और 20,000 वार की है, तो इसमें जो first वाली option है, वो हमारी if question का बिलकुल ठीक जवाब आ जाएगा, दोस्तों, हमारे ये जो दोनों quiz थे financial accounting के, वो quiz number two था, मैंने चुँके काफी वारे बचों के किये थे, इसलिए मैंने आप से दो quiz share की है, मैं फिर आप दोस्तों से घुवारिश करूंगा, जिन लोगों को financial accounting की समझ नहीं आ रही है, वो जल्दी से www.youtube.com slash teachers online for you पे जाए, वहाँ पे मेरे अपने financial accounting के recorded lectures available है, जो बिलकुल समझने में अफान है, ना फिर आफ वो आप खुद देखें, बलके आप दोस्तों से share करें, और मेरा चैनल जरूर subscribe करके साथ bell के icon पर भी click कर दें, दोनों चैनल के, ताकि जब भी कोई मेरी नई video आए, चाहे वो assignment के solution से related हो, चाहे वो GDP के solution से related हो, या मेरा कोई lecture हो, तो वो आप लोगों को सब से पहले मिल सके, या उसका notification आपको सब से पहले मिल स करके, दोफ्तों मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ या GDP solution के साथ उफ वकत तक के लिए, मौफिन भाई को इजावत दीजिए, thank you very much दोफ्तों, अलाहाफिव,